स्वागत है आपका वापस से एक नई वीडियो में। और इसमें हम जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं बहुत ही ज़्यादा न्यूज़ में है शिशुपालगढ़। तो बहुत ज़्यादा न्यूज़ में ये टॉपिक चल रहा है। उड़ीसा का मॉडर्न कैपिटल अलग अलग न्यूज़ चैनल्स इसको कवर कर रहे हैं अलग अलग न्यूज़पेपर्स कवर कर रहे हैं, मीडिया कवरेज मिल रहा है कि उड़ीसा की जो मॉडर्न कैपिटल है यानी कि भुवनेश्वर, उसने जो उसका एंशिएंट अर्बन हब हुआ करता था जिसका नाम शिशुपालगढ़ हुआ करता था, उसको ख़त्म कर दिया है। यानी कि वहाँ पे जो लैंड माफिया है उसने उसको ख़त्म कर दिया है। तो ancient history point of view से, art and culture point of view से बहुत इंपॉर्टेंट है, जानने के लिए बहुत ज़रूरी है कि क्या चीज़ है। अलग अलग न्यूज़ चैनल्स इसको कवर कर रहे हैं, तो द हिंदू ने इसको कवर किया है, न्यू इंडियन एक्सप्रेस ने इसको कवर किया है कि जो एएसआई है यानी कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, उसके जो डीजी हैं, डायरेक्टर जनरल हैं, वो उड़ीसा गवर्नमेंट से हेल्प मांग रहे हैं कि शिशुपालगढ़ को सेव किया जाए, उसको बचाया जाए। तो देखते हैं इसी इसी चीज़ को देखते हैं कि शिशुपालगढ़ कहाँ है, क्या है, उसकी लोकेशन देखते हैं, जिससे कि आपको चीज़ें कुछ पर्सपेक्टिव से समझ में आए, आपको चीज़ें पता चलें। तो अगर हम उड़ीसा का मैप देखेंगे तो आप पाएंगे कि यहाँ पर शिशुपालगढ़ है। ये जो शिशुपालगढ़ है, अगर आज का जो ये एरिया देखा जाए शिशुपालगढ़ का, ये किसी टाइम पे कलिंग के एरिया में आया करता था। ये कभी कलिंग का एरिया हुआ करता था और शिशुपालगढ़ को माना जाता था कि ये कलिंग की राजधानी है। तो ये कैपिटल है एंशिएंट कलिंग की। और बीबी लाल जो बहुत बड़े आर्कियोलॉजिस्ट हुए, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के डीजी भी रहे नाइनटीन हंड्रेड्स, नाइनटीन फोर्टी, फिफ्टी के टाइम में, उन्होंने ये पाया कि ये जो शहर था शिशुपालगढ़ किसी टाइम पे बहुत फ्लरिश हुआ करता था, थर्ड सेंचुरी बीसी से फोर्थ सेंचुरी एडी तक, यानी करीब करीब सात सौ साल तक जो है ये शहर खूब फला फूला। तो ऐसा माना जाता है ये जो कैपिटल रही है किसकी, एंशिएंट कलिंग की, शिशुपालगढ़। उसके बाद अब आप देखेंगे, अगर हम चंद्रगुप्त मौर्य देखें या मौर्यन डायनेस्टी देखें, तो मौर्यन डायनेस्टी में सबसे पहले चंद्रगुप्त मौर्य होते हैं, फिर बिंबिसार होते हैं, बिंदुसार होते हैं और उसके बाद फिर अशोक आते हैं। तो चंद्रगुप्त मौर्य ने, चंद्रगुप्त के दौरान उन्होंने खुद ने पूरा लगभग लगभग आप देख सकते हैं भारतवर्ष जो है उन्होंने कब्जा लिया था। ये पूरा एरिया उनके अंडर आ चुका था। यहाँ पर पाकिस्तान का हिस्सा भी उनके अंडर था, अफगानिस्तान का हिस्सा भी उनके अंडर था और लगभग लगभग उनकी सीमा जो लगती थी वो आज के म्यांमार से लगती थी। सिर्फ एक कलिंग का ही ये हिस्सा था जो चंद्रगुप्त के रूल के अंडर नहीं आया था, वो यहाँ पे अलग था। जो खारवेला था एरिया, शिशुपालगढ़ का जो एरिया था वो अलग था, वो अभी तक नहीं आ पाया था चंद्रगुप्त मौर्य के अंडर में। इसको अंडर में लाने का काम करते हैं अशोका। तो अशोका ने जब कलिंग युद्ध हुआ तो उन्होंने कलिंग को जीता और इसको भी अपने कब्जे में ले लिया। और इसी के साथ इतना यहाँ पे खून खराबा हुआ था कि उन्होंने जो अपना क्षत्रिय धर्म था उसको त्याग कर उन्होंने जो बुद्धिज़्म धर्म था उन्होंने उसको अपना लिया था।
तो अब यहाँ पर हो क्या रहा है, अब यहाँ पर क्या हो रहा है कि जो लैंड माफिया है, लैंड माफिया क्या कर रहा है, ये जो एंशिएंट सिटी था जो उस टाइम पे किसी टाइम पे बसा करता था, उसको वो इसको तोड़ते जा रहे हैं। यहाँ पर खुदाई करना या यहाँ पर कुछ भी कंस्ट्रक्शन करना बिल्कुल इलीगल है। एएसआई की तरफ से स्ट्रिक्ट गाइडलाइंस हैं कि यहाँ पे कुछ भी कंस्ट्रक्शन वगैरह नहीं हो सकता। लेकिन इसके बावजूद जो लैंड माफिया है यहाँ से मिट्टी को निकालने के लिए, क्योंकि ये जो शहर है भुवनेश्वर के, जो आज का भुवनेश्वर है उसके आउटस्कर्ट्स पे पड़ता है, उसके थोड़ा सा बाहर पड़ता है, तो वहाँ पर खूब खुदाई चल रही है और वहाँ पर जिसके वजह से क्या हो गया है, ये जो सिटी के ये जो रिमेन्स हुआ करते थे इनको भी तोड़ दिया गया है। तो यानी कि एक देख सकते हैं कि जो भारत की एंशिएंट विरासत है उसको ख़त्म करते जा रहे हैं शिशुपालगढ़ में। तो अभी तक यहीं तक इसका एक प्रोग्रेस हो पाई है, धीरे धीरे इसमें क्या डेवलपमेंट्स होती हैं उनके बारे में बताया जाएगा। बाकी आपको इतना पता होना चाहिए कि शिशुपालगढ़ जो है ये कहाँ पे है, ये उड़ीसा के भुवनेश्वर के पास है और यहाँ पे किसी टाइम पे बहुत बड़ा एक जो साम्राज्य था अशोका का वो चला करता था। पहले कलिंग के अंडर था, उसके बाद में फिर ये अशोका के अंडर आ गया था। तो गाइस थैंक यू, मैं आपसे कहना चाहूँगा कि आपने इस वीडियो को देखा। आपको इसमें कोई भी डाउट आता है, कोई भी फीडबैक सजेशन है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक एंड शेयर भी जरूर कीजिएगा। चलिए बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you and bye bye.